अच्छा ये कुछ चार्ट पैटर्न्स हैं, कोई ग्यारह के करीब है, जो कि मैं आज और कल में आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ, और इसी को हम फिर लाइव चार्ट्स के ऊपर भी जाके देखेंगे, ठीक है। एक असेंडिंग एंड डिसेंडिंग staircase है, जल्दी से मैं इसको एक गो थ्रू कर दूंगा। जैसे कि ascending and descending staircase है, सिंपल सी बात है, ये जो स्टेयर केस कहते हैं, जो नीचे आ रहा है ये इसको स्टेयर केस कहते हैं, जहाँ पे ऊपर नीचे ऊपर नीचे आपका हो रहा है ना, ये स्टेयर सी बन रही है, इसको स्टेयर केस कहते हैं, ठीक है। ये असेंडिंग स्टेयर केस है, ये डिसेंडिंग स्टेयर केस है। Ascending triangle and descending triangle, इन दोनों को मैं इकट्ठा आपसे अभी देख लेता हूँ। ये देखिए एक ट्राइंगल बन रही है, ठीक है जी। ट्राइंगल वो होती है जिसमें कि थ्री लाइंस आपकी एडजेसेंटली कनेक्ट हो रही होती हैं। अब इसमें तीसरी लाइन आपको नज़र नहीं आ रही, यहाँ पे हम खुद लगा लेते हैं, लेकिन इसकी एक फॉर्म ये है, ठीक है। ये वाली लाइन हमने खुद लगाई हुई है, ये ब्लू वाली, इसका जो है टारगेट निकालने के लिए, ठीक है। और ये इसकी ट्राइंगल यहाँ पे बन रही है शेप, ठीक है। अब ये डिसेंडिंग ट्राइंगल है, ठीक है। इसका अगर फेस ऊपर को बन रहा होगा, उसकी शेप भी मैं आपसे शेयर करता हूँ, तो वो असेंडिंग ट्राइंगल होगी, ठीक है जी। ये Symmetrical triangle है, ये आपकी असेंडिंग ट्राइंगल है, जहाँ पे ऊपर वाली लाइन कंसिस्टेंट होती है रेजिस्टेंस वाली, ठीक है। नीचे से आपकी जो सपोर्ट है वो राइज कर रही होती है। नॉर्मली ये जो ट्राइंगल है ये आपकी एक बुलिश बुलिश पैटर्न को शो करती है, और 99% इसके अंदर जो ब्रेकआउट होता है वो बुलिश होता है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है, अगर ये ब्रेकआउट यहाँ पे हो जाए नीचे की साइड पे, तो ये एक बेरिश ट्रेंड बन जाता है, ठीक है। सो अभी तक मैं आपको बताना ही चाहता हूँ कि जहाँ पे ये ऊपर वाली लाइन स्ट्रेट हो, ठीक है, नीचे वाली लाइन असेंडिंग हो, तो इसको हम अपराइजिंग ट्राइंगल कहते हैं। अगर ऊपर वाली जो रेजिस्टेंस है दबा रही हो कैंडल्स को, कैंडल हर कैंडल अगली वाली नीचे बन रही हो, नीचे दब रही हो, और नीचे वाली आपकी जो सपोर्ट है ये कंसिस्टेंट हो, अगर स्ट्रेट लाइन हो, तो इसको डिसेंडिंग ट्राइंगल कहते हैं, ठीक है गाइस। Symmetrical ट्राइंगल्स हैं। एक अगला एक पैटर्न जो मैं आपसे भी शेयर करूंगा, डिस्कस करूंगा, इसमें एक ये Symmetrical ट्राइंगल्स बन रही होती हैं एक ट्राइंगल के अंदर, यही ट्राइंगल पैटर्न इसको ब्रेकआउट के बाद भी इसमें अराइव होता है। तो इसमें जो टारगेट है, जो इसका स्टार्ट बेस एंड टॉप का जो डिस्टेंस है, यही आपका टारगेट आगे असेंडिंग ट्राइंगल के अंदर बनता है। इसको आप Symmetrical triangle कहते हैं। अगला जो बड़ा फेमस एक पैटर्न है वो है बुलिश Flag, Flag पैटर्न इसको कहते हैं। ये बुलिश Flag भी होता है, ठीक है, और एक बेरिश Flag होता है। बुलिश Flag में आप एक बुलिश बड़ी मूव ले रहे होते हैं, यहाँ पे आके आपके जो बुल्स हैं वो एग्जॉस्ट हो जाते हैं थोड़ा सा, एक साइडवेज में चले जाते हैं और अपनी, और ये बेरिश हो जाता है ट्रेंड। यहाँ पे लोग समझते हैं कि अब बुल्स बिल्कुल ख़त्म हो गया, ट्रेंड चेंज होने वाला है, लेकिन असल में बुल्स अब इस पेस को निकालते हुए बाकी इन्वेस्टर्स को आउट करना चाहते हैं। यहाँ पे जब वो कंट्रोल ले लेते हैं पूरे का पूरा स्टॉक जो यहाँ से अपने हाथों में ले लेते हैं, तो फिर ये अगला ब्रेकआउट देते हैं, तो अगली मूव यहाँ से यहाँ बनती है। इसका भी हम देखेंगे कि हम इस बुलिश मूव के अंदर, इस चार्ट पैटर्न के अंदर अगर ब्रेकआउट आता है तो उसका आपका अगला टारगेट क्या होता है। इसको बुलिश Flag कहते हैं। और अगर ऊपर से बीयर्स नीचे आते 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 थोड़ा सा ऊपर से मूव करता है, फिर ऊपर मूव करता है, मूव करता है, मूव करता है, एक स्टेज के बाद ब्रेकआउट आता है, तो इसको बेरिश Flag कहते हैं। अब इस बेरिश Flag में ब्रेकआउट के बाद क्या इसमें आप टारगेट अपना देखते हैं, कैसे कितना देखते हैं, क्या चार्ट देख सकते हैं, ये सारे के सारा हम आगे जाके अभी प्रैक्टिकल चार्ट्स के ऊपर देखेंगे। ये Wedge पैटर्न है एक कॉन्टिन्यूस चार्ट के ऊपर, ये देखें ये फॉलिंग Wedge है, यहाँ पे आपकी जो अपर साइड्स हैं, जो कैंडल्स हैं, ये नीचे दब रही हैं और नीचे वाली कैंडल्स तकरीबन आपकी कंसिस्टेंट हैं। ये भी फॉलिंग Wedge है, इसमें देखिए ऊपर वाली कैंडल्स नीचे आ रही हैं और नीचे वाली कैंडल्स की सपोर्ट आपकी कंसिस्टेंट है। नॉर्मली जो फॉलिंग Wedge है ये एक बुलिश, बुलिश पैटर्न को शो इंडिकेट कर रही होती है कि जो ही ब्रेकआउट आता है एक बुलिश अच्छी मूव आपके सामने आती है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है। अगर फॉलिंग Wedge में ब्रेकआउट नीचे की तरफ हो जाए तो बहुत बुरी तरह एक बहुत बड़ा फॉल आता है। यहाँ पे जो बियर्स हैं, जो बुल्स हैं, वो बेसिकली एग्जॉस्ट कर रहे होते हैं बियर्स को, कि वो अपने सारा माल इनको पकड़ाते हैं, ठीक है। जब वो बिल्कुल उनसे माल सारा ले लेते हैं तो वो ब्रेकआउट देते हैं, लेकिन अगर वो सारा माल लेने के बाद ब्रेकआउट नहीं दे पाते तो यहाँ पे एक बड़ा सीरियस किस्म का फॉल आता है। तो फॉलिंग Wedge का अगर डाउनवर्ड ब्रेकआउट कहीं पे हो जाए, ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ा बेरिश ट्रेंड, पूरा ट्रेंड चेंज कर देता है, प्राइमरी ट्रेंड को ही चेंज कर देता है। इसी तरह राइजिंग अगर Wedge कहीं बन जाए तो इसका जो फॉल आउट है वो नॉर्मली आपका बेरिश होता है। इसका जहाँ पे ब्रेकआउट होता है राइजिंग Wedge का, वो नीचे की तरफ आता है और आपके जो बुल्स है वो एग्जॉस्ट होने के बाद माल अपना पकड़ा देते हैं और बियर्स एक कंट्रोल ले लेते हैं। कुछ अर्सा के बाद चूंकि ट्रेंड आपका प्राइमरी होता है, बुल्स दोबारा मार्केट में आते हैं और दोबारा राइज आना शुरू हो जाता है, ठीक है। ये थोड़ा I know कि ये थोड़ा सा लेंथी है, बट लेकिन जब इसको हम चार्ट पे जाके देखेंगे लाइव चार्ट्स पे, तो I think आपको ज़्यादा उस पर ये बेनिफिट होगा। मैं जैसे एक रन डाउन दे रहा हूँ ताकि जब मैं फॉलिंग Wedge की तरफ वापस आऊँ तो आप लोगों को पता हो कि थ्योरी क्या थी इसकी और हम आगे बात क्या करने लगे हैं। अच्छा, ये बड़ा आपने सुना होगा बहुत से एनालाइजर्स को जी Double top पैटर्न कोई होता है। यहाँ पे क्या होता है कि जी एक दफ़ा बुल स्ट्राइक करते हैं, एग्जॉस्ट होते हैं यहाँ पे जाके, ठीक है, माल पकड़ाते हैं यहाँ पे, वापस नीचे आता है ट्रेंड, फिर यहाँ पे एक सपोर्ट लेता है, फिर ऊपर जाता है, फिर वापस आता है, इसको Double top कहते हैं। अब इसका मतलब यह है कि दो दफ़ा बुल्स ने ट्राई कर ली स्टॉक को ऊपर लेके जाने की या मार्केट को ऊपर लेके ऊपर लेके जाने की, लेकिन वो ऊपर नहीं लेके जा सके। तो क्या होता है कि भी बड़ी बड़ी रेड कैंडल्स बनती हैं और बहुत नीचे आता है यहाँ पे। अच्छा, इसके बाद भी ये कुछ ज़रूरी नहीं कि Double top लग गया तो थर्ड टॉप नहीं लगेगा, थर्ड टॉप भी लग सकता है, फोर्थ टॉप भी लग सकता है। जब तक ये Double top नीचे की साइड पे ब्रेक नहीं करता इस तरफ, ये मार्केट बेरिश नहीं है। यहाँ पे आके दोबारा बुल स्ट्राइक कर सकते हैं इसको ऊपर लेके जाने की। तो जहाँ पे ये Double top लग जाए, नॉर्मली आप जब ये पैटर्न टूटता है तो उसके बाद मार्केट एक बड़ा डाउनफॉल लेती है, ठीक है। इसी का रिवर्स है Double bottom, जहाँ पे बियर्स कोशिश करते हैं नीचे लेके जाने की, बुल्स इसको फिर ऊपर लेके जाते हैं, फिर बियर्स सेल करने की कोशिश करते हैं, बुल्स ऊपर लेके जाते हैं। अब यहाँ पे अगर ये ब्रेकआउट आ जाए Double top का, ये देखिए, ठीक है, Double bottom का यहाँ पे ब्रेकआउट आ जाए अगर, तो फिर ये यहाँ तक बुल्स नॉर्मली लेके जाते हैं, फिर यहाँ पे भी नहीं टिकते, इससे भी ऊपर लेके जाते हैं, ठीक है। सो ये Double bottom जो है ये नॉर्मली एक बुलिश ट्रेंड है, ब्रेकआउट के बाद बेहतरीन इसके अंदर रिजल्ट्स आते हैं। और ये जो Double top का पैटर्न है ये एक बेरिश ट्रेंड है, अगर यहाँ पे ब्रेकआउट आ जाए तो आपको शॉर्ट्स के बड़े अच्छे रिजल्ट मिलते हैं यहाँ पे, और बड़े बहुत जल्दी ये आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देंगे। देखिए कितने बड़े बड़े कैंडल्स आपको नजर आएंगे। तो इस तरह कुछ जगहों पे आपको दिखाऊंगा मैं एक्चुअल भी पैटर्न के अंदर। अच्छा, एक बड़ा फेमस मार्केट में चलता है, ये भी एक पैटर्न है Head and Shoulder का, कि पहले कोशिश करते हैं बीएस बुल थोड़ा सा इसको मूव करने की, फिर फिर नीचे आते हैं, फिर एक हेड बनता है, फिर एक राइट का शोल्डर बनता है। अगर ये नीचे की साइड पे ब्रेक हो जाए तो जो इसकी हाइट है, इसकी यहाँ पे हाइट के मुताबिक नीचे तक स्टॉक मूव करता है। इसी तरह जब रिवर्स आता है तो ये Head and Shoulder का पैटर्न बनता है, ठीक है। सो ऊपर वाले को भी Head and Shoulder कहते हैं, ठीक है, और नीचे वाले को भी invert inverted Head and Shoulder कहते हैं, ठीक है। लेकिन दोनों का जो मैकेनिज्म है वो सेम है कि जब ब्रेकआउट होता है तो उसके बाद ये हैवी गेंस देते हैं ट्रेंड की साइड के ऊपर। Cup and handle, this is an excellent pattern, और इसमें ये भी एक बुलिश ट्रेंड है। अगर ये रिवर्स बन जाए, Cup and handle ऊपर वाली साइड पे बने, इस साइड से बने, तो ये एक एक्सीलेंट बुलिश बेरिश जो है ना ट्रेंड होता है। और इसमें भी ये जो कप का डेप्थ है ये आपका टारगेट होता है। This is so beautiful, ठीक है। तो ये भी एक बुलिश पैटर्न है Cup and handle, कि एक दफ़ा बियर बुल्स माल छोड़ते हैं नीचे तक आता है, बियर्स थोड़ा सा समझते हैं सक्सेसफुल हो गए, फिर बुल्स ऊपर पुश करते हैं, फिर बियर्स यहाँ से पुश करते हैं नीचे आता है। जब यहाँ पे ब्रेकआउट होता है तो ये अच्छे गेंस देता है फिर। तो जहाँ पे ये Cup and handle बन रहा हो वहाँ पे समझ लीजिए कि बहुत बड़ी मूव आने वाली है। ये एनआरएल में पिछले महीनों में एक मूव आई, देखिए कि फंडामेंटली बिल्कुल वीक स्टॉक है, लेकिन देखें अगर उसका टू एटी रुपीज़ के ऊपर Cup and handle का ब्रेकआउट आया, उसके बाद हंड्रेड रुपीज़ उसने ऊपर गेन किया।
तो वो Cup and handle की पावर इतनी ज़्यादा होती है। Thank you very much guys.